हेलो फ्रेंड्स, मैं साजन और आप देख रहे हैं samajkikhabre hindi tvnews। आज मैं आपके लिए एक ऐसी खबर लाया हूं जिसके बाद आप खुशी से फूले ना समाएंगे। Any problem one solution, Faizan computers. अगर आपके पास कोई भी कंप्यूटर की प्रॉब्लम है, आपको नया कंप्यूटर चाहिए, नया लैपटॉप चाहिए, नया हार्ड डिस्क चाहिए, या आपके कंप्यूटर को रिपेयरिंग की जरूरत है, या आपके पीसी को फर्स्ट हैंड सेकंड हैंड आपको सब मिल सकता है। जैसे कि आप नंबर देख ही सकते होगे nine seven six nine zero two five four double one. अगर आपको इनसे कोई भी काम है तो आप इनसे संपर्क करें, ये आपकी मदद जरूर करेंगे। तो चलिए आज की हमारी न्यूज़ की तरफ बढ़ते हैं। जैसे आप जानते हैं, इस वक्त पार्लियामेंट में इस साल के और अगले साल के यूनियन बजट के बारे में बातचीत चल रही है। उसी के ऊपर चंडेश्वर प्रसाद जो एक लोकसभा के मेंबर है, उन्होंने भी एक प्लान के बारे में बताया है। तो चलिए उनके प्लान को देखते हैं।
करंट हमारा पाकिस्तान का देख लीजिए, पाकिस्तान की जिसकी बात कर रहे थे कि हमें क्या मिला वर्क साहब, मैं इस पाकिस्तान में
देखिए माननीय सदस्यगण, माननीय सदस्यगण, कृपया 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 पाल साहब जरा प्लीज देखिए, समय तो सदन का है और हमारी उसके अंदर जो अंश है वो आनुपातिक है।
आदरणीय सभापति महोदय,
आप कृपया इसका ध्यान रखें। पांच मिनट नो, बहुत बड़ी संख्या में माननीय सदस्य बोलना चाहते हैं, एक निश्चित समय है, उसके अंदर ही हमको प्लान करना चाहिए अपना वक्तव्य। पांच मिनट के अंदर आप पूरे बजट पर विस्तार से बोलेंगे ये संभव नहीं है। आप कृपया सेलेक्टेड पॉइंट्स लीजिए, निश्चित समय सीमा में अपना विषय पूर्ण कीजिए। आदरणीय चंद्रेश्वर जी।
आदरणीय सभापति महोदय, बजट 2023-24 में कुल प्राप्तियां करीब 27 लाख करोड़ रुपए और कुल व्यय 45 लाख करोड़ रुपए होने का अनुमान लगाया गया है।
जी।
आदरणीय प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में एनडीए सरकार के 2014 में आने के समय देश पर तिरपन लाख करोड़ रुपए का कर्ज था, लेकिन 9 वर्ष बाद यह कर्ज बढ़कर 150 लाख करोड़ रुपए हो गया है और इस वर्तमान बजट में 15 लाख करोड़ रुपए का कर्ज और बढ़ जाएगा। यह बहुत ही भयावह स्थिति उत्पन्न होगी। हम विगत 9 वर्षों में ऐसे कई वादे सुनते आ रहे हैं, जैसे बुलेट ट्रेन चलेगा, किसानों की आय दुगनी होगी, 60 लाख रोजगार सृजित करने का वादा था। बजट में रोजगार सृजन या भविष्य की योजनाओं के बारे में कोई उल्लेख नहीं किया गया है। कई सालों से लोग महंगाई, रिकॉर्ड और बेरोजगार, बेरोजगारी और घटती आय से परेशान हैं। इस सरकार के पास महंगाई को रोकने के लिए बजट में कुछ नहीं है। आज देश में बेरोजगारी दर 8.3% तक पहुंच गई है और शहरी क्षेत्रों में तो 10% लोग बेरोजगार हैं। यह बजट न सिर्फ इन गंभीर चुनौतियों से निपटने में विफल रहा है, बल्कि इसमें गरीबों के लिए बनाई गई योजनाओं में आवंटन में की कमी करके इन समस्याओं को और गंभीर बना दिया गया है। बजट के चलते ग्रामीण मजदूरों के लिए अवसर कम होंगे क्योंकि मनरेगा की फंडिंग एक तिहाई घटाई गई है। पीएम गरीब कल्याण अन्न योजना के तहत गरीबों के मिलने वाला राशन आधा हो गया है। केंद्र सरकार ने एक बार फिर गरीब मजदूर और किसानों को पूरी तरह दरकिनार कर दिया है। बजट में सामाजिक सुरक्षा, शिक्षा, पोषण और स्वास्थ्य में भारी कटौती गरीब लोगों को चोट पहुंचाने और हमारी प्रगति को रोकने वाली है। नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति पेश हुए तीन साल हो चुके हैं, प्रगति शून्य है। शिक्षा नीति में सिफारिश की गई है सरकार को शिक्षा बजट पर छः प्रतिशत खर्च करना है। हकीकत यह है कि केंद्र सरकार ने शिक्षा के बजट को कम कर दिया है। सर्व शिक्षा अभियान और मिड डे मील की फंडिंग दस प्रतिशत तक घटाई गई है। इस बजट में अपर्याप्त फंडिंग और बढ़ती महंगाई का यह खतरनाक जोड़ सीधे सीधे गरीब और वंचित बेसहारा लोगों को नुकसान पहुंचा रहे हैं। सभापति महोदय, 2000 में झारखंड को बिहार से अलग करने के बाद से ही बिहार को विशेष राज्य का दर्जा देने की मांग हो रही है। बिहार विभाजन के कारण सड़सठ प्रतिशत राजस्व स्रोत झारखंड में चला गया और तैंतीस प्रतिशत बिहार में रह गए, जबकि आबादी पैंसठ प्रतिशत बिहार में रह गए। महोदय, राज्य के लगभग बत्तीस परिवारों के बत्तीस प्रतिशत परिवारों के पास जमीन नहीं है। राज्य के बावन प्रतिशत आबादी गरीबी रेखा से नीचे रहती है। इन सब चुनौतियों के बावजूद बिहार में आदरणीय मुख्यमंत्री जी नीतीश बाबू के नेतृत्व में पिछले एक पंद्रह वर्षों से अधिक समय से लगातार वित्तीय विवेकशीलता दिखाई है। प्रति व्यक्ति आय बढ़ी है, लेकिन वह संतोषजनक नहीं है। बिहार के विकास के लिए केंद्र सरकार ने कभी चिंता नहीं की है। सभापति महोदय, फलस्वरूप बिहार प्रति व्यक्ति आय, जीवन यापन, मानव विकास जैसे सूचकांक में राष्ट्रीय औसत से नीचे है। बिहार विशेष राज्य का दर्जा प्राप्त करने का हकदार है, इसलिए बिहार को विशेष राज्य का दर्जा मिलना चाहिए। सीमित संसाधन के बावजूद नीतीश बाबू की अगुवाई में बिहार सरकार अपने नागरिकों के जीवन स्तर को सुधारने के लिए हमेशा तत्पर हैं। सभापति महोदय, स्वर्गीय कर्पूरी ठाकुर जी को भारत रत्न दिया जाए, इसका रिकमेंडेशन बिहार विधानसभा और बिहार सरकार ने भी किया है। मेरा केंद्र सरकार से विनती है, आदरणीय प्रधानमंत्री से आग्रह है कि कर्पूरी ठाकुर जी को भारत रत्न दिया जाए। एक सेकंड, अब मैं अपने संसदीय क्षेत्र जहानाबाद के लिए भारत सरकार से कुछ आग्रह करता हूँ। जहानाबाद अरवल को आकांक्षी जिला में शामिल किया जाए। जहानाबाद जिले में नमामि गंगे योजना को शामिल करके मेरे संसदीय क्षेत्र के सभी नदियों की उड़ाही कर तटबंध मरम्मत और सुलिस गेट निर्माण कराया जाए। मैंने रेल से संबंधित बहुत सारे प्रतिवेदन रेल मंत्री जी को दे रखा है। उन प्रतिवेदनों के को ध्यान में रखते हुए मेरे संसदीय संसदीय क्षेत्र में रेल की सुविधाओं का विस्तार किया जाए। जहानाबाद में केंद्र प्रायोजित खेल इंस्टीट्यूट खोला जाए।
इतना ही कह करके मैं आपसे एक मिनट का समय मांगता हूँ, एक मिनट का, एक मिनट सर, ज़्यादा समय नहीं लेते हुए मैं केंद्र सरकार से मांग करता हूँ कि सभी योजनाओं में शत प्रतिशत फंड केंद्र सरकार का हो चाहिए, होना चाहिए, क्योंकि हमारे देश के अधिकतर प्रदेश आर्थिक रूप से सक्षम नहीं हैं। योजनाओं का नाम और नाम तो भारत सरकार के रहता है, लेकिन राज्यों को पैसा लगाना पड़ता है। इस इस बारे में हमारे आदरणीय मुख्यमंत्री जी समय समय पर अपनी बात रखते रहे हैं और केंद्र सरकार को बिहार राज्य के हित में उन मांगों को पूरा करना चाहिए।
भाई प्रेमचंद्र जी,
मेरा करना केंद्र सरकार से आग्रह है कि आज की तिथि में राज्य सरकार जो भी प्रपोजल
श्री एन के प्रेमचंद्रन जी।
Mike, thank you very much, Mr.
आए हैं उन्हें वित्त सहित अविलंब approval दिया जाए।
Chairman, sir, for uh, giving me this opportunity to.
तो हमारे आज के समाचार यहीं पे खत्म होते हैं और आपको ऐसे ही समाचार मिलते रहेंगे। तो हमारे चैनल samajkikhabre hindi TV news के साथ जुड़े रहें। तब तक ले जय हिंद।